आज हम बनाएंगे गुजरात की बहुत ही फेमस रेसिपी जिसे थेपला कहते हैं बनाना बहुत ही आसान है अगर आप किसी ट्रेवलिंग पे जा रहे हैं और बाहर का खान आपको नहीं पसंद है तो आप इसे बना के ले जा सकते हैं दो से तीन दिन के लिए बहुत ही बढ़ कर लेना है फाइन चॉप कर सकते हैं जितना उतना आपको इसे चॉप कर लेना है हूआ अब इसको दो से तीन पानी वाश कर लेंगे और थोड़ा इस चुटकी भर नमक डाल दीजे यह अच्छे से क्लीन भी हो जाए गा और इसकी पतिया थोड़ी-थोडी नमकीन भी हो ज इसके लिए मैंने लिया है डेड़ कटोरी यहू का आटा एक कटोरी से ही मैंने सारे नाप लिये हैं उसमें वन फोर्थ कटोरी बेसन और इसको अप मिला लेजे अच्छे से आपको रेशियो इतना रखना है और ज्यादा बनाना है तो आप बढ़ा सकते हैं सेम उसी कटोरी से डेर कटोरी के करीम मैंने यह मेथी के पत्ते लिये हैं और इन सभी को हमें मिला लेना है अच्छे से ताकि यह मिल जाए और इसमें मैने डाला है कसूरी मेथी यह लगबग दो बड़े चम्मज होंगे इसको हाथों से क्रश कर लीजे और डाल देज़ें ला डाल देना है यहें लहसन अद्रक और हरी मेच को कूट के डाला है मैंने और दो बड़े चमच तेल डाल देना है और नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल देजिए इन सभी को मिक्स कर लीजिए हल्का गुनगुना पानी से हमें इस आटे को गूत लेना है और ध्यान रिखिएगा पानी अगर हलका गुनगुना होगा तो यह बहुत बढ़ी आटा लगेगा और चल्दी खराम नहीं होगा यह जो बनके तयार होगा हमारा थेपला कुछ इस तरीके से इतना सौफ्ट ही हमको इसे गूतना है बहुत हार्ड नहीं गूतना है अलके गीले तॉलिये से आप इसको ढख दीजिए 15 मिनट के लिए और अब आप इसकी चोटी सी या जितनी बड़ी लोई आपको लेनी है उसे साब से लिजिए लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि हमें इसे बेलना है तो बहुत पतला बेलना है थोड़ा साब आटा लगा सकते हैं और इसको जितना हो सके उतना पतला आपको बेल लेना है इस तरीके से मैंने सारे थेपले पहले बेल के प्लेट में रख लिये हैं ताकि मुझे आसानी हो इसको सेखने में तबा को आप मीडियम फ्लेम पर रखिये और इसको दोनों साइट से सेख लिजे ओयल लगा लिजे या घी लगाना है आपको वो लगा सकते हैं इस तरीके से हम दोनों साइट से इसको सेख लेंगे और तयार हो गया हमारा थेपला तो ये बनाना बहुत ही असान है वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा